वेलकम, स्वागत करता हूँ एक बार फिर से आप सभी का रेस्जिंशन पर मैं हूँ गई शाम शर्मा और आज बात करेंगे दिनांक 7 मई 2023 के गरंट अफ्यस पर तो चलिए शुरुवात करते हैं हमारे ये पहले पृष्ण के साथ राजस्तान का जो पहला और्गेनिक फूड फेस्टिवल है वो 5 से 7 मई तक आयोजित किया जा रहा है और कहां आयोजित किया जा रहा है यह आपको बताना है जावा देने और लोगों को बहतरी इंखाद्य पदार्थ उपलब कराने के लिए आयोजित किया गया है इस और्गेनिक फूड फेस्टिवल के माध्यम से सहकारिता विभाग और राजस्तान राज्यस सहकारी उभोकता संग लिमिटेड जिसको हम कॉन्फेट के नाम से जान तो और्गेनिक फूड फेस्टिवल पर अगर आपसे पुछा जाए तो आप उतर दे सकते हैं कि जैपूर में जो है इसका आयोजन किया गया है चलिए बात करते हैं अगले पृष्ण की निमलिकित में से किस जिले में मिशन लक्ष साधना इसके तहत आयाईटी और नीट ज जो हैं उनके माध्यम से एक special initiative शुरू किया गया है ताकि जो ग्रामेंट छेत्रों में सरकारी स्कूलों की जो चात्र हैं 11 सरकारी ऐसी स्कूल से जहांके चात्रों को आयाईटी और नीट की free coaching दी जा रही है पांच इनमें स्वामी विवेकानन राज की model school है और पांच राज की senior secondary school जबकि एक मात्मा गांधी राज की अंग्रेजी school है टौक के गुलजारबाग में इन सभी स्कूलों की जो चात्र चात्र हैं उनको इस mission लक्ष साधना के अंतरगत ये training जो है coaching दी जा रही है और इनमें से 9 विद्ध्यारतियों ने हाली में IIT advance के लिए भी qualify किया है चली अगला question देखते हैं 5 और 6 माई को दो दिवसी हल्दी घाटी युवा महुत्सव का आयोजन कहां पर किया जा रहा है तो दोस्तों हल्दी घाटी युवा महुत्सव के नाम से एक विशेश महुत्सव जो है उसका आयोजन हाली में राजसमंद में शुरू किया गया 5 औ यूवा बूर्ड की तरफ से भाग लेने वालों को प्रमान पत्र और प्रथम तीन इस्थानों पर रहने वालों को पुरुसकार भी दिये गए तो कहां पर आयुजित किया गया रास समन्जिले में हल्दी घाटी यूवा महुत सव आगे बढ़ने से पहले आप सभी हमारे Current Affairs का PDF प्राप्त कर सकते हैं हमारे एप पर जिसका नाम है RS Junction आज ये अप्लिकेशन पर जाएं और वहां से हमारे स्कोर्स को जोइन करके आप इनके मंतली PDF और टेस्स स्रीज जो है उसका लाब ले सकते हैं चलिए अगला प्रिशन देखते हैं निम लिखित में से कौन सी एक परवतमाला है जहां देश की पहली डबल सुरंग को बनाया जाएगा डबल रेल सुरंग तो आप जानते हैं कि सिंगल सुरंग तो काफी बन रही है ठेक है लेकिन पहली बार ऐसा होगा जब दो सुरंग एक साथ निकलेगी परवतमाला में से और वो है अरावली अरावली परवतमाला के हरियाना इस्थित जो छेतर है वहां पर लगबग 4.7 किलो मिटर लंबी और 25 मिटर उची सिरंग का निर्मान होगा दरसल जो हमारा वेस्टर डेडिकेटड फ्रेट कोरिडोर है जो कि उत्त यहां से हरियाना और्बिटर रेल कोरिडोर पर चलने वाले डबल डेकर माल गाडियां और यात्री ट्रेने गुजरेगी और यह जो रास्ता यह सोहना और मानेसर के रास्ते पलवल और स्वानिपत को जोडता है यह देश की पहली डबल रेल सुलंग जो की हरियाना में बनन जीता है अलांकि सेखो मिराबाई चानू इसमें छटे स्थान पर रही लेकिन बिंदिया रानी ने बहतरीन प्रदेशन करते हुए यह पदक अपने नाम किया सोरा खाइबं बिंदिया रानी देवी ने एक सो चोरानम केजी उठाया और जो चीन की चैन गवान लिंग है उन्होंने दोसो चार कीग्रा उठा के स्वन पदक जीता जबकि वियतनाम की खिलाडी क्विन हू कांश पदक जीत करके तीसरे इस्थान पर रही दोस्तो हाली में लव इन दे नाइंटीज नामक एक फिल्म को लॉंच किया गया अरुनाचल प्रदेश के तागिन समुदाये पर इस फिल्म को निर्मित किया गया और यह ऐसी पहली फिल्म है दरसल विधियम नियाय मंत्री किरन रिजिजुनी जो है इसको ट्रेलर लॉंच है और लगबख 50-60,000 आबादी वाली एक प्रजाती है सी दोनाई आगिन जनजाती का एक प्रमुख त्योहार है और पांस से आठ जनवी तक भवे रूप से मनाया जाता है चलिए बात करते एकले पृष्ण की हाली में प्रदान मंतरी नरेंदर मोधी ने घोष्ण की कि वे जो है बास्टिल डे परेड में विशिष्ट अतिती होंगे तो उनके बारे में ये घोष्णा फ्रांस के द्वारा की गई है फ्रांस और भारत के 25 वर्ष पूरे होने पर भारत और फ्रांस की जो साज़ेदारी है उसके 25 वर्ष पूरे होने पर 14 जुलाई को पेरिस में वे लोगों के सामने रखा है तो 14 जुलाई 1719 को हुआ क्या था बास्तील में इस तिर्फ जो सैने किला और जेल है उस पर आकर्मन कर दिया था लोगों ने और उसको जो है आजाद करवा दिया था चंगुल से वहां की जो मोनार्क साशन था उससे और उसके बाद ही फ्रांस में फ जाती है निमलिकित मैं से किसका हाल ही में ब्रिटेन के महराजा के रूप में राजय विश्यक किया गया है तो चाल्स तुर्तिय ब्रिटेन के महराजा बने है ठीक है किंग चाल्स का लंदन में राजय विश्यक किया गया और उन्हें केंटरबरी के आर्क विशप ने सेंट एडवर्ड का ताज पहनाया उनकी पतनी कैमिला अब रानी बन गई है चार्स तीन की बात करें तो सितंबर 2022 में उनकी मा क्वीन एलिजाबेट की मुर्त्यों के बाद वे बृटेन के महराजा बने थे तो दोस्तों ये थे साथ मही 2023 के करंट अफेर जिन पर हमने चर्चा की उ शेर करें अपने दोस्तों के साथ और बने रहें इसी तरह वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद